नमस्कार दोस्तों, NEWS LIFE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ खुशबू सिंह। और झारखंड के रांची से एक और साइबर क्राइम का नया मामला सामने आया है, जहां पे वाहन चालकों के पांच करोड़ से ज्यादा रुपए ये जो साइबर क्रिमिनल्स हैं ये लेकर भाग गए। क्या है पूरा मामला, किस तरीके से इन्होंने इस पूरी घटना को अंजाम दिया, क्या कुछ किया, ये आपको बताते हैं। ऑनलाइन रोड टैक्स जमा करने के नाम पर हैकरों ने वाहन मालिकों के करीब पांच करोड़ रुपए उड़ा लिए। इससे टैक्स जमा करने वाले वेंडर व साइबर कैफे संचालन संचालक परेशान हैं। यह गौर धंधा डेढ़ वर्ष से चल रहा था। जब इसका पता चला तब तक राज्य के चौबीस में से तेईस जिलों, सिर्फ जामताड़ा जिले को छोड़ करके तीन हजार नौ सौ चार वाहन मालिकों द्वारा रोड टैक्स के दिए पैसे हैकरों ने उड़ा लिए। यह सब परिवहन विभाग के एम परिवहन ऐप और ई ग्रास साइट को हैक करके किया गया, यानी कि एक ई ग्रास साइट है उसको हैक करके इन्होंने ये पूरी घटना को अंजाम दिया है। और किस तरीके से ये ये चीजें करते थे, क्या करके इन्होंने लोगों के पांच करोड़ से ज्यादा रुपए दरअसल ये लोग उड़ा ले गए, ये आपको बताते हैं। पूरे मामले में विभागीय कर्मियों की संलिप्तता से इनकार नहीं किया जा सकता है। दूसरी ओर कार्रवाई के बदले विभाग ने पूरी घटना को तकनीकी खामी बताकर तीन हजार नौ सौ चार वाहनों और नौ अनुज्ञाधारियों को ब्लैक लिस्ट कर दिया है। वहीं उन वाहन मालिकों को नोटिस जारी कर फिर से रोड टैक्स जमा करने के लिए कहा गया है। यानी कि इनको ये बोला जा रहा है कि इनकी भी संलिप्तता इसमें रही है, यानी कि कमी जिन लोगों ने पैसे दिए उनकी भी रही है, ऐसे किसी पे क्यों भरोसा किया। और जिन तीन हजार नौ सौ चार वाहन चालकों के पांच करोड़ से ज्यादा रुपए लेकर ये भागे हैं, उनको दोबारा से रोड टैक्स भरने के लिए भी कह दिया गया है। वाहन टैक्स जमा करने का काम करने वाले आशुतोष वर्मा ने बताया कि रांची के बुंडू में साइबर कैफे चलाने वाले राहुल कुमार महतो और राहुल कुमार नायक के खिलाफ कांड्रा थाने में प्राथमिकी भी दर्ज कराई हुई है। इन्होंने करीबी दो हजार वाहन संचालकों के साथ फ्रॉड किया है। राहुल और राहुल नायक ने वाहन टैक्स जमा करने से जुड़े वेंडरों, कैफे संचालन संचालकों और वाहन मालिकों से संपर्क कर उनके वाहनों का बकाया रोड टैक्स जमा करने का आग्रह किया। यानी कि इनके खिलाफ केस दर्ज हो गया है, इनके खिलाफ एक एफआईआर दर्ज ऑलरेडी की जा चुकी है। दो हजार से ज्यादा वाहन चालकों को इन्होंने संपर्क किया और उसके बाद ये पांच करोड़ से ज्यादा रुपए लेकर अब फरार हो गए। इसमें फंसकर लोगों ने उन्हें रोड टैक्स जमा करने के लिए पैसे दे दिए। जैसे किसी वाहन पर सात हजार रुपए बकाया है तो आरोपियों ने सॉफ्टवेयर हैक कर सिर्फ दस से बारह रुपए पेमेंट किया, लेकिन सॉफ्टवेयर के जरिए ऑनलाइन जनरेट होने वाले रसीद में रोड टैक्स का पैसा सात हजार रुपए जमा दिखते हुए वाहन संचालकों को दिया गया। यानी कि एक उदाहरण भी दिया गया है, जैसे कि किसी का रोड टैक्स सात से आठ हजार रुपए है तो इन्होंने पहले साइट को हैक किया, उसके बाद 10 से 12 रुपए भरे और बाकी के सारे इन्होंने अपने पास रख लिए। लेकिन जो रसीद निकली, क्योंकि इन्होंने साइट को हैक कर लिया था, तो जो रसीद निकली वो सात से आठ हजार रुपए की निकली, जो वाहन चालकों को इन्होंने सबूत के तौर पर दे दी कि हमने आ, आपका टैक्स जमा कर दिया है। लेकिन असलियत यह है कि वो रोड टैक्स कभी जमा हुआ ही नहीं, क्योंकि उन्होंने साइट हैक कर रखी थी, इसीलिए ये वो रसीद लोगों को दे पा रहे थे। तो इसीलिए अब जो शासन है उसने ये कहा है कि जिन लोगों का रोड टैक्स जमा नहीं हुआ है उनको दोबारा से रोड टैक्स जमा करना होगा। इन दोनों के खिलाफ थाने में ऑलरेडी केस दर्ज है। लेकिन इस पूरे मामले में यह भी कहा जा रहा है कि जिन लोगों ने ऐसे लोगों पर भरोसा करके उनको पैसा दिया, खामी उनकी भी है। तो हाल फिलहाल आपकी राय क्या है इस खबर पे, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो उसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तमाम ऐसी बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए NEWS LIFE के साथ। नमस्कार।